खेलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल दिस्टोरी नॉलेज में आज हम आपके लिए लेकर आये हैं जोजफ मर्फी की बुक हाउ टू अट्रैक्ट मनी की समरी डूक्ट मर्फी का मानना है कि हर इनसान इस धर्ती पर बढ़ने और मानसिक आध्यात में किया भहुत इकवादी तरीके से बढ़ने के लिए आया है एक अबंडन्स से भरी जिन्दगी जीने के लिए जितनी वेल्थ जरूरी है उतनी वेल्थ हम सब डिजर्व करते हैं इस किताब में हम सीखेंगे कि कैसे पैसा को अपना दोस्त बनाया जा सकता है, वेल्थ को कैसे डिवेलप किया जा सकता है, अपनी अबिलिटीज में अपने विश्वास को कैसे बढ़ाया जा सकता है और हमेशा वो कैसे पाया जा सकता है जो कभी खत्म ना हो हमारी अमीर बनने की इच्छा एक खुश और अद्भूत जिन्दगी जीने की इच्छा है इसलिए अपने पैसों की सोच को बदलते हैं और financial success या prosperity का मन्त जाने के लिए ये वीडियो अंत तक जरूर देखे तो चलिए शुरू करते हैं अमीर बनने का आपका अधिकार अमीर बनना हमारा अधिकार है हम सब इस धर्ती पर एक भरपुर जिन्दगी जीने खुश रहने और आजाद रहने के लिए आये हैं एक खुशाल जिन्दगी जीने लायक पैसा हम सब के पास होना ही चाहिए हम सबको लक्षरी या ब्यूटिफल जिन्दगी जीने का पूरा हक है लोगों के पास पैसा ना होने का सबसे बड़ा कारण है वो पैसे को खराब मानते हैं उनका मानना है कि पैसा ही सारी बुरायों की जड़ है एक और कारण है लोगों के पैसा न कमाने का क्योंकि उनको गरीबी अच्छी लगती है और उनकी ऐसी सोच का कारण उनका ऐसा पालन पोशन और अंध्विश्वास हो सकता है लेकिन गरीबी में कोई अच्छी बात नहीं है बाकी बीमारियों की तरह ये भी एक दिमागी बीमारी ही है अगर आप फिजिकली बीमार होते हैं तो आपको लगता है आपके साथ कुछ दिक्कत है या आप अपनी स्थिती सुधारने के लिए आप कुछ न कुछ करते हो वही तरिके से अगर आपकी जिंदगी में पैसा भी लगातार नहीं आता तो आपके साथ कुछ दिक्कत है जो आपको बदलने की जरूरत है हम सब सफल हुने, जीतने या सभी परिशानियों से लड़ने के लिए पैदा हुए है अगर आपकी जिंदगी में आर्थिक रूप से कमी है तो आपको उसके लिए कुछ करना चाहिए सबसे पहले पैसे से जुरे जितने भी अंध्रिश्वास या कहानिया है उससे खुद से दूर कर ले पैसे को खराब या अपना दुश्मन न समझे क्योंकि अगर आप ऐसा करोगे तो आप खुद ही पैसे को खुद से दूर कर रहे हो कुछ लोग कहते हैं कि पैसे के लिए मड़ हो जाते हैं पैसे के लिए चोरिया होती है या पैसा हजारों क्राइम्स का कारण है लेकिन फिर भी ये सब पैसे को खराब नहीं बनाते बिजली या पानी का इस्तमाल कर सकता है किसी को मारने के लिए लेकिन इसमें बिजली या पानी खराब नहीं है इसी तरह अगर आपके हाथ में सुई चुप जाती है तो उसमें सुई की गलती नहीं है हमें ये पता होना चाहिए कि जिन चीजों का इस्तमाल प्राइम्स में होता है उसमें चीजों का कोई दोश नहीं होता हमें उन चीजों को कैसे इस्तिमाल करते हैं वो तैक करते हैं कि ये हमारे लिए आशिरवाद होगा या वो हमको नुकसान पहुंचाएंगे सब कुछ छोट कर सिर्फ पैसे से प्यार आपको जरूर असंतुलित जीवन दे सकता है कुछ लोगों को सिर्फ पावर चाहिए और कुछ लोगों को सिर्फ पैसा अगर आपका दिल सिर्फ पैसे पर आ गया है और बाकी कुछ आपके लिए मैटर नहीं करता तो आपको शायद पैसा तो मिल जाएगा लेकिन balanced life नहीं मिलेगी अगर आप अपना सारा समय और effort सिर्फ external चीज या पैसा पाने में ही लगाएंगे तो आपके पास मन की शांती, प्यार, खुशी और perfect health की कमी रह जाएगी सिर्फ पैसे का प्यार life में frustration देता है, निराशा देता है या यहाँ इस case में इसको सारी मुसिबातों की जड़ कहा जा सकता है अगर आपने पैसा कमाने को अपनी life का एक मातरक मकसद बनाया है तो आपने life की सबसे बड़ी गलती की है आपको ऐसा लगता है कि आपको life में बस पैसा ही चाहिए, लिकिन अपने बहुत सारे प्रयास के बाद आपको असास करते हैं कि आपको सिर्फ पैसा नहीं चाहिए आपको वास्तब में मन की शांती या प्रचुर्ता चाहिए, आप पैसे के साथ भी मन की शांती उत्तम स्वास्थिपा सकते हैं धन, भगवान की सुन्दर्ता एवं प्रचुर्ता का प्रतीक है और इसको इस्तमाल ऐसे किया जाना चाहिए कि इसका आशिरवाद हमारे उपर हमेशा बना रहे। ये राश्ट्र की economic health का भी symbol है। जब body में हमारा blood सही मात्रा में होता है तो हम healthy होते हैं। ऐसे ही जब पैसा भी हमारी life में सही मात्रा में होती है तो हम economically healthy होते हैं। धनवान होना भी सचेत होने की ही एक दशा है। वैग्यानिक लोग पैसा या दौलत को समुद्र की लहरों से तुलना करते हैं। जिसका मतलब है वो जाती है लेकिन लोट के भी जरूर आती है। लहरे कभी नहीं रुकी। वही ऐसे ही धन भी नहीं अगर हम भगवान पर भरोसा बनाये रखें। अगर हम अपने अपचितन मन को हमेशा धन की आपूर्ती देने के लिए प्रभावित करना चाहते हैं तो एक तरीका अपना जा सकता है और वो है सबसे पहले अपने मन को शान्त करें। आराम करो, ऐसी स्थिती में जाये जहां आप आधी नींद में हो या सोने वाले हो और फिर शान्ती से खुद से पूछे हमारे विचार कहां से आते हैं। धन कहां से आती है? हमें दिमाग कहां से मिलता है? इन सवालों के जवाब में आपको एक ही स्रोत के बारे में पता चलेगा या वो है आध्यात्मिक शक्ती आप समझ जाओगे कि धन सिर्फ दिमाग की एक दशा यानी अवस्था है एक वाक्यांश को धीरे धीरे चार से पांच बार दिन में रिपीट करें विशेश रूप से सोने से पहले मनी मेरी जिंदगी में हमेशा बह रही है और एक दिव्य शक्ती मेरे उपर हमेशा प्रेजेंट होती है अगर आप इसे रोज दोहराएंगे तो पैसे का आइडियर आपके दिमाग में अंदर तक उतर जाएगा और आप वेल्थ कॉंशिस बन जाएंगे इसका दोहराव बस यांत्रिक रूप से दोहराने से कुछ नहीं होगा आपको इसको बोलते हुए महसूस करना होगा दिमागी स्तर पर स्वीकार करना जो लोग आर्थिक रूप से कमजोर होते हैं उनको शुरू में ऐसे बयानों से कुछ मदद नहीं मिलती जैसी की इसका कारण है कि सबकॉंशिस माइंड सिर्फ वो ही स्वीकार करता है जो आइडियर और फीलिंग डॉमनन्ट यानी दिमाग में हवा होती है जब वो बोलते हैं कि मैं सम्रिध हूँ तो उनके अंदर कमी यानी अनुभव की भाबना ज्यादा मजबूत होती है ना कि सम्रिध होने की इसलिए वो खुद से बात करते हैं कि मैं सम्रिध नहीं हूँ, मैं तो गरीब हूँ कमी की भाबना इतनी मजबूत होने से पुष्टी भी कमी को ही बढ़ावा देती है इसको दूर करने के लिए बगिनर्स को वो अफिर्म करना चाहिए जो कॉंशिस या सबकॉंशिस माइन्ड एक्सेप्ट या सहमत करें उसके बाद दिमाग में कोई विरोधाभास नहीं होगा हमारा अवचितन मन हमारी भाबनाओं, हमारे विश्वासों और द्रिल विश्वास को जैसा है वैसा स्वीकार कर लेगा हम अपने अवचितन मन को इस बात की पुष्टी करता है कि मैं व्यस्त रख सकता हूँ जैसे मैं हर रोज सम्रिधा हो रहा हूँ, मेरी दौलत या ज्यान साथ में बढ़ रही है मैं फाइनांशिली आगे बढ़ रहा हूँ इस तरह की पुष्टी मन में संधर्ष पैदा नहीं करेगा उदाहरं के लिए अगर किसी सेल्समैन के पास सिर्फ दस रुप्ये हैं तो वो आसानी से मान सकते हैं कि उसके पास अगले दिन ज्यादा आ सकते हैं उसके दिमाग में ऐसा कुछ नहीं आता कि वो अगले दिन भी पैसा नहीं कमा सकता वो ऐसे बयानों में उप्योग कर सकता है कि मेरी बिक्री हर दिन बढ़ रही है उसका ये बयान मानसिक रूप से स्वी कार्य होगा जो उसे वो परिनाम देगा जो वो चाहता है लेकिन तब भी सच होगा जब वो सोचेगा बुलेगा या उसे अनुभव करेगा कि भगवान के पास धन की कोई कमी नहीं है इंसान तीन विचार पर काम करके बहतरीन परिनाम पास सकते हैं वो हैं स्वास्थित धन और सफलता एक तरीका है जिससे अद्भुत परिनाम पाए जा सकते हैं और वो है शीशे के आगे खड़े हो जाए और पाच से दस मिनट तक दोहराएं स्वास्थित धन और सफलता affirmations जैसे मैं स्वास्थ हूँ या मैं सफल हूँ बोलने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये affirmation मन में व्रम पैदा करती हैं लेकिन सिर्फ स्वास्थित धन या सफलता दोहराने से बहुत अच्छे परिनाम मिलते हैं डॉक्टर मर्फी का कहना है कि धन हमारे दिमाग में होती है और वो इसका एक उदाहरंग भी देते हैं एक युवा लड़का था ऑस्ट्रेलिया का जो डॉक्टर बनाना चाहता था लेकिन ना तो उसके पास पैसे या ना ही कोई डिग्री थी अपने खर्चों के लिए वो एक डॉक्टर का कार्याले साफ करता था, कांच साफ करता है या मरम्मत भी करता था हर रात जब वो सोने जाता तो वो कल्पना करता था एक वॉल पर डिप्लोमा लगा था जिसमें बोल्ड लेटर्स में उसका नाम लिखा था वो मेडिकल बिल्डिंग में दिवार पर लगे डिप्लोमा साफ करता था इसके लिए उसके लिए ये कल्पना करना मुश्किल नहीं था ऐसा उसे कुछ महिनों तक अनुसरंग किया, कुछ समय बाद हमें परिनाम मिलने शुरू हो जाते हैं एक डॉक्टर को वो लड़का पसंद आया और उस डॉक्टर ने उस लड़के को अपने पास ट्रेनिंग पर रख लिया या उसे कुछ चीजों की ट्रेनिंग दी डॉक्टर ने उसे अपने खर्चे पर हाइ स्कूल और फिर कॉलेज भी भेजा ये लड़का आगे चल कर कैनडा का एक बहुत बड़ा डॉक्टर बना उसके दिमाग में बिलकुल स्पष्ट शवी थी जो उसे चाहिए था उसके पास सपना था क्योंकि उसकी दौलत उसके दिमाग में थी वो ऐसा सोच सकता था कि मेरे पास तो डिगरी नहीं है, पैसा नहीं है, संसाधन नहीं है और ऐसा सोचने से उसका सपना शुरू होने से पहले ही खत्म हो जाता है उसकी दौलत उसके विचार में थी या खुद की आध्यात्मिक शक्ती को इस्तिमाल करने में थी जिसने उसे और सफल बनाया डौक्टर मुफी का कहना है कि हम जो भी करते हैं वो हमारे आंतरिक विचार, भावनाई या द्रिल विश्वास का जवाब होता है हमारे सारे बाहरी कार्रवाई हमारे मन के आंतरिक आंदोलनों को पालन करते हैं वो अपना खुद का उदाहरन भी देते हैं या बताते हैं कि वो इमेजिन करते हैं उनकी एक प्रसित किताब, Magic of Faith का अनुवाद फ्रेंच में हो रहा है, जैसे उनका सपना था कुछ हफते तक हर रात को सोने से पहले वो खुद को Magic of Faith किताब का फ्रेंच अडिशन परते हूँ इकल्पना करते थे 1954 में क्रिस्मस से ठीक पहले, पैरस के एक प्रमुख प्रकाशक का एक पत्र उन्हें मिला, जिसमें उनकी किताब Magic of Faith को फ्रेंच में ट्रांसलेट करने और सारी फ्रेंच स्पीकिंग कंट्रीज में प्रमोट करने की इजाज़त मांगी गई थी अंत में उनका सपना पूरा हुआ जिसको उन्होंने जैसा की रूप में यह भावनाओं और भावनाओं के साथ कल्पना किया था अगर हमने समझ लिया कि हमारा दिमाग कैसे काम करता है तो हमारे साथ अच्छा ही होगा सोचना और महसूस करना हमारी नियती होती है चेतना के ठीक से हम सब कुछ पा सकते हैं स्वास्थे की चेतना हमें स्वास्थे देती है और धन की चेतना हमें धन देती है अगर आप अपने दोस्तों को बताते हैं कि आप एक नया बिजनस स्टार्ट करने वाले हो तो हो सकता है वो आपको बहुत सारे कारण देगा कि आप कैसे विफल हो सकते हैं वो आपके दिमाग में विफल होने का डर भी पैदा कर सकता है लेकिन जब आप जागरूख हो जाते हैं आध्यात्मिक शक्ती के बारे में मेरे जो आपके विचारों का जवाब करता है तो आप दुनिया के सारे rejections को avoid कर देते हैं और आपको पता होता है कि सफल होने के लिए सारी शक्ती या ग्यान आपके पास है कुछ लोग हमेशा दूसरे लोगों के बारे में बात करते हैं कि कैसे दूसरे लोगों ने चोरी बेमानी या ठगी से पैसा कमाया है जो लोग ऐसे बात करते हैं वो ज़्यादा आर्थिक समस्याई या शारीरिक बीमारी से घिरे होते हैं शायद उनके साथ के लोग जिंदगी में ज़्यादा सक्सेस्फुल हो गए या ये लोग पीछे रहे गए इसलिए ये लोग अब उन सब लोगों से जलते हैं कई जगए ये ही उनके पतन का कारण होता है दूसरे लोगों के बारे में नकारात्मक सोचने या उनके पैसे को देखने से वो अपना खुद की दौलत भी खत्म कर लेते हैं एक हाथ पर वो ज़्यादा पैसे के लिए प्रार्थना करते हैं और दूसरे हाथ पर वो दूसरे पैसे के लिए निंदा करते हैं हमको हमेशा दूसरे को आशिरवाद देना चाहिए उनकी सफलता में खुश होना चाहिए जब आप ऐसा करते हो तो आप खुद को ही आशीरवाद दे रहे होते हो अब आप किसी एक ऐसे इंसान के बारे में सोच रहे होंगे जिसने दूसरे को धोखा देकर या बेई मानी से दूसरों का आर्थिक रूप से फाइदा उठाया हो इसका जवाब सिंपल है जब हम किसी के साथ धोखा करते हैं, चीटिंग करते हैं या फ्रॉट करते हैं तो असल में हम अपने साथ ही वही कर रहे होते हैं असल में हम अपने आपको चोट पहुँचा रहे हैं हमें नुकसान बहुत तरिके से हो सकता है जैसे की हेल्थ में एल ओस, मन की शांती चली जाना, बीमारी या बिजनस में नुकसान जरूरी नहीं है कि नुकसान हमेशा पैसे का ही हो. आप दूसरे को नुकसान पहुँचाए बिना भी अमीर या सम्रिध बन सकते हैं. कुछ लोग हमेशा अपने आप से चोरी कर रहे होते हैं, स्वास्थिय, खुशी, आनंद या प्रेरना की चोरी. कुछ लोगों को लगता है उन्हें कभी चोरी नहीं की लेकिन ये सच नहीं है. जब भी हम किसी से जलते हैं, उसका बुरा सोचते हैं, या उनकी दौलत या सफलता को मन ही मन कोस्ते हैं, तो असल में ये खुद से ही चोरी करने जैसा है. अगर आपकी संस्था में कोई प्रमोट होता है, तो उसकी खुशी में खुश होना चाहिए. उसे मन से बधाये दें. अगर किसी के उम्र बढ़ने से आप गुस्सा या नाराज हो, तो अपना खुद का नुकसान कर रहे हो. अपने घर, बिजनस या बाकी चीजों के लिए ये प्रार्थना डेली करे, भगवान वो शक्ती है. जो सब जगह प्रेजेंट है और वही डिसाइड करता है कि सूरज कब उगेगा और कब धलेगा. उनकी नजर हमेशा हमारे बिजनस, हमारे घर पर है और हर उन चीजों पर है जो हमारी है. आप सब को अपनी समस्याओं का समाधान अपने अंदर धूंधना चाहिए. अगर आपको financial problem है तो सोने से पहले ये प्रार्थना हमेशा रिपीट करें अब मैं आराम से सोनगा, मैंने सब कुछ भगवान पर छोड़ दिया है क्योंकि भगवान के पास सारे जवाब हैं. जैसे ही सुबह सूरज उगेगा, मुझे मेरे जवाब मिल जाएंगे क्योंकि सूर्य कभी उदे कभी असफल नहीं होता. फिर सोने जाएं, आने वाले उजाले के लिए प्रार्थना करें, हर रात अपनी नीन को बहुत अच्छी बनाएं. गरीवी में जब आप भूखे होते हो तो आप खाना धूंडते हो, जब आप परिशान होते हो तो शांती चाहते हो, जब आप कमजोर होते हो तो ताकत धूंडते हो. आपकी सम्रिद्धी की चाहत भी एक भगवान की ही आवाज है जो आपको बोलती है कि बहुतायत आपकी है इसको अपनी हर रोज की प्रार्थना में जरूर बोले भगवान ही सारी शक्तियों का जरिया है भगवान की शक्तियां ही मेरी शक्तियां है मैं हमेशा अपनी सची वर्थ के लिए सचेत रहता हूँ मैं अपने टैलेंट्स को यूज करके अमेजिंग रिजल्ट्स पा सकता हूँ भगवान को धन्यवाद अमीर बनने का रास्ता वेल्थ हमारे दिमाग में होती है मान लो अगर किसी डॉक्टर की सारी डिग्री या ओजार चोरी हो जाए तो भी अक्चुल नॉलज और वेल्थ उसके दिमाग में होती है वो अभी भी लोगों का इलाज कर सकता है बस उसके डॉक्टर के पढ़ाई की सिम्बल्स चोरी हो गए है लेकिन उसकी दॉलत उसकी मानसिक शमता उसकी दूसरों को मदद करने की नॉलज या मानवता को योगदान करने में है डॉक्टर मुर्फी बाईबल में यूज हुए एक पैसेज चेंज द वाटर इन्टु वाइन का मतलब समझाते है ये एक सम्पूर्ण स्वास्थित प्रसन्नता, मन की शान्ती या सम्विद्धी पाने का उत्तर है शराब का मतलब बाईबल में हमेशा होता है अपने सपने या योजना की प्राप्ती होना दूसरे शब्दों में ये वो चीज है जो आप पूरी करना, हासिल करना या पाना चाहते हो पानी का मतलब आमतोर पर आपके दिमाग या चेतना से है पानी को जिस भी बरतन में डाला जाए वो उसकी शेप ले लेता है वही ऐसे ही आप जो भी विश्वास करते हो या हमें फील करते हैं वो आप अचीव करते हो, इसको ही पानी को वाइन में बदलना कहा गया है डॉक्तर मर्फी यहां अपना एक प्लाएंट का उदाहरन शेयर करते हैं पानी को वाइन में बदल कर अपनी जिन्दगी का पहला चमतकार किया उस लड़की का एक बहुत अच्छा सा सलोन था लेकिन उसकी मा बीमार पढ़ गई या उसे घर पर रहना पढ़ा उसकी अनुपस्थिती में उसके सहायकों ने पैसे का हेर फेर कर दिया या यहां तक कि वो लड़की दिवालिया हो गई उसका घर बिक गया या उसके उपर बहुत सारा करजा भी चड़ गया वो लड़की अपनी मा के हॉस्पिटल बिल्स तक नहीं भरपा रही थी और नहीं उसके पास कोई काम था यह लड़की दुनिया से लड़ रही थी उसका कहना था मैं सब कुछ खुच चुकी हूँ मैं अपने बिल्स नहीं भर सकती मैं प्रे नहीं कर सकती क्योंकि मैंने उम्मीद खो दी है डॉक्टर मुफी ने इस लड़की को पानी को वाइन में बदलने का फॉम्यूला समझाया तब उसे समझाया कि उसको दुनिया से नहीं बल्कि अपने मन की लगाई को ठीक करना होगा ये वही चीज हमारे साथ भी होते हैं हमारे मन में हमेशा एक वार चलती रहती है हम अपनी संपत्ती या अन्य इच्छाओं को पूरा न होने के लिए बाहरी वातावरं को दोश देते हैं प्रार्थना हमें हमारे मानसिक संधर्ष से बहार निकालती है प्रार्थना एक तरह की मानसिक विवा की दावत होती है जहां विचार और भावना ही हमारी नियती है जैसा हम अपने अंदर सोचते हैं या महसूस करते हैं वैसे ही हमारी बाहरी दुनिया होती है जो हमारी body, finances, environment और social position आदी है हमारे आंतरिक movements हमारे बाहरी movements को control करते हैं भगवान आपके लिए क्या है? आध्यात्मिक शक्ति को भगवान का नाम दिया गया है God एक वो invisible source है जहां से सारी चीज आती है एक आध्यात्मिक शक्ति है जो हमारे सारे विचार का प्रतिसाद देती है एक इनसान जब प्रार्थना करता है तो अपनी काम को भगवान में विश्वास या विश्वास में बदल सकता है जैसे ही उसका विश्वास आध्यात्मिक शक्ति में होता है उसकी जीत की feeling strong होती जाती है ये आपकी प्रार्थनाओं का उत्तर भी देता है दिन भर में हजारों तरह के विचार, अपिनिन्स, द्रिश्य और ध्वनिया हमारे कानूई या आखों में पढ़ते हैं ये हमारी पसंद है कि हम ऐसे विचार को अस्वीकार कर दे या उनको मनुरंजन करते रहें डॉक्टर मर्फी ने जब ये सब अपने क्लाइंट को समझाया कि जो सलोन के मालिक थे तब वो मेंटली अमीर हो गई उसे सोचने और महसूस करने का नया तरिका अपना लिया रात में बहुत शांत और रलाक्स हो जाती या अपनी इमेजिनेशन को यूज करना स्टार्ट किया उसने थ्री स्टेप्स फॉलो करने शुरू किये तीन हफ़तों तक कुछ नहीं हुआ वास्तव में उसकी स्थिती और खराब हो गई उसने गेव अप नहीं किया यहार नहीं मानते हुए यह अभ्यास करती रही एक महीने के अंदर उसकी शादी हो गई और उसकी शादी में 24,000 डॉलर का चेक गिफ्ट में मिला और अंत में उसने पानी को वाइन में बदलने का चमतकार करने का अनुभव किया जब भी आपके दिमाग में नकारात्मक विचार आएंगे जो की आएंगे ही कभी अपने नकारात्मक विचारों से लड़ाए या जगड़ा न करे बाल की आध्यात्मिक या मानसिक फॉम्यूला अपनाए और इसको रपीट करे भगवान मुझे सब कुछ दे रहा है हर चीज का सल्यूशन भगवान के पास है भगवान की दौलत ही मेरी दौलत है हमारी प्रार्थना जहाज के कप्तान की तरह है हमारे पास बस कहीं पहुँचने की मंजिल होनी चाहिए जहाज के कप्तान को रास्ता मिलता है उसी तरह हमारी प्रार्थनाओं को गंतव्य तक पहुचाने का रास्ता पता है या हम ब्रिज पर खड़े कप्तान की तरह हैं हम विचार, राय, आदेश या विश्वास से मुझे आदेश दे रहे हैं इमेजन करो कि आपको बहुत बड़ा खजाना मिला है इसको सोचिए, फील करें और नोटिस करें कि इस आइडिया पर आपकी बोड़ी कैसी रियाक्ट करती है इस रियाक्शन की इमेज को अपने दिमाग में बैठा ले खुद की इस इमेज को पूरी खुशी या विश्वास के साथ बार बार सोचिए और प्रार्थना के लिए आप ये मुम्किन कर सकते हैं अपने मन को शान्ती, सफलता, धन या खुशी के विचारों में व्यस्त रखें पूरी भावना या विश्वास के साथ हमको दौलत से शादी कर लेनी चाहिए लेकिन साथ ही दिमाग में बहुत सा डर, शक, शिन्ता, आलुचना, इर्शा या गुस्सा जैसी अतिरिक पत्निया रखकर इस मैरज के साथ फ्लर्ट न करें तो दोस्तों हमने इस वीडियो में How to Attract Money Book के बारे में जाना है हमारा लक्ष है कि आप हमारे वीडियो उस से हर दिन कुछ न कुछ सीखे और इससे अपने जीवन को बहतर बनाए आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करे इस वीडियो को लाइक करे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करे और इसे अपने दोस्तों के साथ शेर करना न भूले मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद